आप और आपके सितारे प्रेजेंट्स एस्ट्रो वास्तू सलूशन्स आपके लिए एस्ट्रो सलूशन्स लेकर आते हैं जोतिश अचारे पंडित कृष्ण कुमार पांडे जी जिनसे आप पासकते हैं हर समस्या का समधाल तो कॉल करें अचारे जी को 408-480-5477 पर और वास्तू सलूशन्स जो आपको ले जाते हैं सही दिशा की ओर आप पासकते हैं वास्तू कंसल्टेंट रेवा कुमार से जिन्हें आप कॉन्टैक कर सकते हैं 510-868-3338 पर सुन्ना न भूलें एवरी वेंस्टे फ्रॉम तो 3.30 प बान भान भान a by following the Vastu principle, living in harmony with the earth, jo आपकी हर समस्य का निवारं कर सकता हैं Contact Vastu consultant Reva Kumar who helps to bring peace, prosperity, health, wealth and harmony by removing the Vastu defect from houses, homes, factories, offices and business If you cannot go for renovation or remodeling, call Reva Kumar for an equally effective Vastu solution alternative. You can also call her for Vastu solutions for hotels, liquors and gas stations. Vastu consultant Reva Kumar की website है www.divinevastu.net Reva Kumar को contact करने के लिए डायल करें 510-868-3338 इनका email address है www.divineavc.gmail.com Contact Reva Kumar and let her help you do it right the first time. जै मातादी लिशनर्स एक बार आपका फिर से स्वागत है इस कारिक्रम में आप और आपकी सितारे तथा इस रो Vastu solution में. यह समय है आपको वास्तू से जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारियां देने के लिए जो ले करके आती हैं रेवा जी जिनहें वास्तू बिसेशक्य कहा जाता है. रेवा जी 25 वर्सों से भी अधिका अनभो रखती है इस छेतर में आपके घर में, होटल में, मोटल में, वेड रूम में, स्टेडी रूम में, बिजनेस प्लेस पर, लिकर इस्टेशन, गैस इस्टेशन या और कहीं भी यदि आपको लगता हो कि वास्तू दोस्त के कारण आ आपके बिजनेस में वरकत नहीं है, या कि सर्विस में किसी प्रकार की बाधा है, पारिवारिक जीवन में किसी प्रकार का तनाओ है, तो आप रेवा जी से संपर कर सकते हैं, रेवा जी से सलाह लेने के लिए, रेमेडिस लेने के लिए, आपको कॉल करना होगा, अभी यहा पर इसी समय जहां रेवा जी विराजमान है कालम नमर है 408-912-5565 408-912-5565 और यह थी आप आफसों के बाद में बात करना चाहते हैं रेवा जी से डिरेक्टली तो उनका पर्सनल कांटेक्ट नमर इस 510-868-3338 510-868-3338 बहुत सारी जानकारी रेवा जी की वेबसाइट से भी आपको मिल सकती है जहां पर उनके ब्लॉग में आप देख सकते हैं कि किस समय पर कौन से वास्तु दोस्त के कारण कौन से रेमेडीज लिया जा सकता है उनकी वेबसाइट पर विजिट करने के लिए आपको जाना होगा www.divinevastu.net www.divinevastu.net और यदि आप उनको इमेल करना चाहें तो उनका इमेल आइडी है divineavc at gmail.com divineavc at gmail.com तो लिसनर्स रेवा जी यहां पर हैं आपकी बहुत सारे प्रश्णों का जबाद देने के लिए बहुत सारी remedies देने के लिए सुझाओ और सलाह देने के लिए यदि आप बासलो दोस्त के कारण आपके मन में कहीं कहीं चिंता भय, दुख, तक्रीफ या परेशानी है तो रेवा जी हम आपका स्वागत करना चाहेंगे लिस्नर्स बहुत बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं अपनी बहुत सारे प्रश्णों को लेकर नमस्कार अचारे जी और हमारे सभी प्यारिया के लिस्नर्स आपको प्यार भरा नमस्कार लेकर चलती हमेशा की तरह सही दिशाओं की तरफ ताकि सही दिशाएं जाएं और अपनी अच्छी सी दशा पा जाएं तो लिसनर्स बिना तोड फोड के ये हुए रिवा जी बहुत सारी रेमेडीज देती हैं जो आपके घर में बास्तु दोस को पल भर में भगाने में सहायक होती हैं तो रिवा जी हम आपसे आज बहुत सारे प्रशन करना जरूर चाहते हैं लेकिन लिसनर्स भी आपसे बात करने की इक्षा रखते हैं क्यों न हम लिसनर्स को अटेंड करें पहले चलिया जारे जी जैसे आपका हुकम तो पहले कॉल लेते हैं ये से लाइवा नेर विटरेवा कुमा अलो रेवा जी नमस्कार जी है अलो रेवा जी मैंने मेरे को कुछ क्वेशन से मैंने आपसे पहले बेबात की हैं और मुझे आपसे पूछना था आपने में एको नौट इस्ट के बात्रूम में बहार चांदी का वायर लग राने के अच्छा और एक और चीज़ कंफर्म करनी थे आपने में को नौट वेस्ट बैट्रूम में मास्ट बैट्रूम में पीकॉक फैदर्स बताये थे तो पीकॉक फैदर्स का क्या महत्व है और उने खड़ा रखना है या लिका कर रखना किस दिरेक्शन में रखना है वो एक में किस दिरेक्शन में रखना है और उने रखना सही है या नहीं आपके तीन प्रशन है जल्दी से आप पूछ रही है सबसे पहला कोशन जहो आपने में से पूछा है कि नौट इस के बाहर पर जहां आपका बातरूम है वहां पर आप सिल्वर वायर को जरूर लगाए यह साथ ही साथ वहां पर रॉक सी सॉल चोटी सी किसी डिश में रखे टॉयलेट सीट के नीचे जरूर रखें ज़रूर रखें जब आपको दो दिन के बात में जब पॉजिटिव हो उस सॉल को अब फलश करके दुबारा डाल दिया करें हाँ वह आपने बता है वह सब में फॉ एर एलिमेंट से रिलेटिड होता है तो पीकॉक फैदर्स को हम उसके साथ में देते हैं ताकि आपको इमोशनली जो कई बारा पंस्टेवल हो जाती है अपने आपको इंसेक्योर पाती है उसको स्टेविलेटी देने के लिए और आपने देखा होगा कि पीकॉक जब भी कु कर सकेंगी वहां पे उसकी प्रेजन्स मिलेगी थर्ड आपका कोश्चन जो था रेड कलर का अपनी क्या रखा है वो मुझे समझ में नहीं आया टाइगर्स आई क्वाट्स होते हैं क्रिस्टल जी बिकुल वहां जी बिकुल आप उसको रख सकती हैं लेकिन वहां पर साथ मे करके रख लिजे जहां पर आपके बेट का कॉनर साथ वेस्ट परता हो उसका साइट टेवलों का वहां रख सकती है आज को अचली मैंने पहले बताया था तो मेरा जो हैड आता है वो साउथ इस्ट में हमसा रख के सोते हैं वहां फायर प्रेस भी है फायर प्रेस के होने की वज़े से आपने मुझे पताया था है उसे हैवी करने के लिए सिरेमिक का रेस देना है और रेट कलर के फ्लावर तो स्वे बेट कर लीजे बेटके चार कॉर्न बनाए जहां आपको स्वेट्स थोड़ा वेड़ कॉरस मिलता इपने बेट का अपने बहां पर रख़ियो अगर मैं सुझा कर तरह मैं तब मैं देखा साथास वेस्तार मीरन करना चाहता है तो अक़ना पीड था है और masa में देखे है तो ऐसे दुरेंगे अटो तो प्रमाधे और करम आपको आपको अने कंपास को बैट पर अच्छा को स्चाव पर अच्छा वहां पर मुझे रड़्ाइड वाले ट्राइगर उसक को महान पे रागए इंचा एक चोटा साथर लास्ट प्वेस्ट करने कर दो कि हैं समय बहुत हो जाता है आप मुझे शोके बाद भी कॉल कर सकती है तो लिसनर्स मैं आप से एक ही गुजारिश करना चाहूंगा कि एक क्वेस्चन जो है इस समय पर यहां पर आप करें ताकि दूसरे लिसनर्स को भी दूसरे क्वेस्चन करने लोगों को भी अचारी जी ऐसा हो लेकिन इसके साथ में अगर हमारे बागी चार एलिमेंट प्रॉपर जगा नहीं होंगे तो हमारे को रिजल्ट पॉजिटिव नहीं है तो लिसनर्स पूरा बनाना है उसको करने के लिए पाने के लिए आपको कॉल करना होगा रिवा जी को उनके पर्शनल नमबर पर रेडि करने की सोच रखता हूं कि डिवाइन वास्तु हमें कितना हेल्प करती है बहुत सिंपल वर्ड है डिवाइन वास्तु हमें कितना हेल्प करती है हमारे लिए डिवाइन वास्तु तेकि मैं यह नहीं कहना चाहती कि कोई भी वास्तु हर वास्तु जुतना भी वास्तु एक अ वर्धमान आपको तो संस्क्री साधा चितारा पता है कि वर्धमान जिसमें स्ट्रेस हमारे को आता है क्या उसको हम प्रॉपर बैलन्स कर पा रहे हैं कि नहीं का रहे हैं या उससे जो भी हमारे को एनर्जी मिल रही है वो कैसी है तो आपको वास्तो स्रिष्टी जो पूरे यूनिवर्सल के साथ है चिकितसा जग अगर उसमें कोई दोश है तो हम उसको कैसे करेक्ट कर सकते हैं प्लस अगर हम उसको डिमॉलिश नहीं कर सकते हैं तो क्या हम उसका ट को ही बैलन्स करता है means कि only वास्तु expert can let you know कि इसका क्या relationship है जर कई बर हमारे को कोई बता देता है कि इसको demolish कर दीजे अगर demolish करते हैं तो you can understand कि वह एक खौरर सीन हो जाता है कि इस चीज़ को हम कैसे demolish करें because it is not possible वर उस समय जरूर divine वास्तु आपकी help करते हैं जहां हम आपक देते हैं without doing any renovation या उसको demolish किये बिने जो यह products हैं जिसको energized products बोलते हैं चाहे वो pyramids हो जाएं चाहे वो crystals हो जाएं metals हो जाएं उनके द्वारा या mirror के द्वारा हम कैसे positive results ले सके तो listeners सुन रहे हैं आप रेवा जी को जो वास्तु पर बहुत सारी command रखती है 25 वरसें से इनको ज्यादा अधिक का अनभव है आपके घर में hotel, motel, business place या work place या bedroom, study room में कहीं भी अगर आपको लगता हो कि वास्त दोस की कारण आपको परिशानियों का सामना करना करना पड़ रहा है तो don't hesitate just give us a call to talk to Rewa ji calling number is 408-912-5565 408-912-5565 लेते हैं call, yes you are live on air with Ritesh Reva Kumar Ritesh Ji का कारिक्रम भी आप सुनेंगे लेकिन कब सुनेंगे रेवा जी हलो, yes you are live on air with Reva Kumar जी हाँ जी आपसे पूछना था कि अगर आपको गवर्मेंट के रिलेटेड कोई बता सकते हैं मतलब की मैंने पुछना था अपने green card के बारे में जी नहीं, अगर आपका astrology से जुड़ा सवाल है तो उसके लिए तो अचारे जी मदद करेंगे हाँ, अगर आप ये चाहते हैं कि आपके जो को legal कोई issues हैं उन paper को हम जल्दी से जल्दी results पा सकें तो अगर आप अपना north west corner में उन documents को रखेंगे तो आप positive results पाएंगे अपने कहां रखना है? अपने घर के north west direction में अचाब वो इस papers को north west के? हाँ, north west direction में रखेंगे बिल्कुल आपको positive results मिलेंगे साथ ही साथ, specially अगर आप सोचते हैं कि आपकी green card के लिए कोई भी date आ रही है या कोई interview आ रही है तो at least उससे seven days before उस document को आप particular उस document को आप अपने north east में अगर कोई पूजा की जगह है तो उसके लीचे रख दीजिए आपको बहुत अच्छा result आपकी favorable मिलेगा north east, east east, thank you very much you're welcome जी, लेते हैं next call, yes your live on air with Reva Kumar hello, hi ma'am, I want to know, I have too much problem going on at my work right now, like too much stress I want to know what should I do would you like to clear me, let me know about the direction of where you are sitting from maybe north side north side, but is it northwest or northeast I think northwest see, I think नहीं करिये, क्यूकि northwest आप बता रहे हैं कई आमारे को northwest में, we are sitting in the northwest direction of the house or we are having our bedroom in the northwest and we are having lots of issue unstability in job or the stress also so it's my request to you that kindly go through properly regarding the direction of your workplace or your house then call me back and definitely I try my best to get your help okay, I'm checking right now, it's the northwest this is the northwest and you just try sorry, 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 southwest it was southwest yeah, you are facing to the southwest this means that your back is north east here if you are facing the southwest then you can change your north east If you change your north east, it will be better so if you change your north east, it will be better if you face your north east, if you are back in your back, you'll be facing your north east then you can become out of your stress से बाहर आ सकती है और जॉब में स्टैबिलिटी भी लेकर आ सकती है आपको नौर्थ की तरफ करना चाहिए वाइल सिटिंग वाइल डूइंग वर्क यूशुद फेस्टु दिन ओर इस्ट ओके ओर राइट तो लिस्नर साथ सुन रहे हैं रेवा जी को रेवा जी वास्तु व अंतर करने के लिए तो रेवा जी बहुत सिंपल सब्दों में आपने हमारी लिशनर्स को बताया कि वास्तु दोस्तु वास्तु वास्तु हमें कितना है एल्प करता है आज कल मुख्यताहा जनरली कुछ खास चीजों से लोग परिशान होते हैं धन से परिवार से और स्वास ल्फिकी भी ढौक्तरों की शलाह लेकरके अपने आपको समहाल लेता है लेकिन कई बार ऐसी परिशानियों में उलज करके रह जाता है झिसका इलाज ना तो डोक्टर के पास होता है और नहीं और किसी पास वहाँ परिशानी है परस्नल लाइफ फेमिली लाइफ साधी का ज तो हमारे पर्सनल लाइफ में आप कह सकते हैं कि प्यार की कमी सुख शांती नहीं रहती बिट्विन पार्टनर्स आपस में पर्सनल रिलेशन के बीच में अगर आप उस वास्तो डिफेक्ट को दूर करते हैं जो मैं भी आपके साथ में बताने के लिए जा रहे हूं उन टिप करना चाहते हैं या कहीं पे अगर थोड़ा बिटरनेस भी है कोई कड़वाट भी है तो उसको भी दूर करने की कोचिश कीजिए अगर आप इसको फॉलो अप करेंगे तो आप इस खुबसूरा दिन को बहुत ही अच्छा भी बना सकते हैं बहुत अच्छी तरह इसे लेकर फिर आपके साथ शेयर करते हूं येस ये लाइवन एर वित रेवा कुमार नमस्तर रेवागी अगर आप मेडिकल हेल्प लेंगे तो बहुत ही अच्छी होगी लेकिन मैं इतना कह सकती हूं कि अगर कोई भी स्किन डिजीज होती है कई बार हमारे को साथ इस्ट में अगर हमारा बेडरूम हो उसकी वज़ा से भी हमारे साथ में प्राबलम होती है लेकिन अगर आप प्रॉपर डायरेक्शन को लेके मुझे कॉल करेंगे तो डियर मैं आपको अच्छी तरह से ठीक तरह अगर रामिटेस दे सकूँ कि जो आप मुझे शोके ब कि अगर साथ वेस्ट में मास्ट बेडरूम नहीं है तो आप 90 डिग्री एंगल साथ या वेस्ट का बेडरूम बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा रहोगा मैं जाती हूं विसिट करने के लिए तो देखती हूं कि बेडरूम में अगर कोई चीज टूट गई है तो आप उसक अगर आप स्टूडी रोम में रखेंगे या अपने ऑफिस की जगा या फैमली रूम में रखेंगे तो ठीक रएगा अगर आप बेडरूम में रखते हैं तो वहां को उसको रात को सोने के समय एक लिस्ट उस पर जरूर कवर रखें हमारी बॉडी नहीं उसमें रिफ्लेक् आपकी marriage की album, जब देखते हैं कि अगर आप marriage की album को उठाकर अगर आप नौर्थ वेस्ट डिरेक्शन में रखेंगे या साओधीस्ट में रखते हैं, तो हमारे personal relations में कड़वाहत आती है, बीटरनेस आती है, if something is like this, तो अपनी marriage की album को आप अपने bedroom के south west corner में रखें, कहने को आपको लगेगा कि what she is saying, लेकिन dear really, it's very good, अगर किसी का भी कोई आपस personal relation में कहीं break up की ऐसी कोई stage होती है, अगर वो अपनी album को marriage album को proper अपने bedroom के south west direction में रखते हैं, तो आप बहुत ही अच्छा relief पाएंगे, अ marriage life को अगर कहीं देखती हैं, किस रिष्टे में करवाट या तूटने को आ रहा तो उसको बचा सकती हैं, avoid करिए beam को, अगर आपकी ceiling, bedroom में beam है, अगर आपके उपर में right over the bed, it should be avoid, अगर आप avoid नहीं कर सकते हैं, तो at least वहां पे crystal या wind jam को लगा सकते हैं, और beam को अगर आप brown paint कर देंगे, या wooden frame लगाएंगे, तो उसकी negativity दूर हो सकती है, कई बार लोग क्या कर देते हैं, कि जगा कम होती है, ना भी जगा कम हो, तो भी वह अपने bedroom में कहीं ना कहीं भगवान जी की picture को जरूर लगाते हैं, please avoid it, उसको रखी, भगवान जी की जगा, भगवान जी की पर बनाईएं, ना कि अपने bedroom में बनाईएं, नेक्स राज आता है, कि अगर जगडा भी करना है, arguments कर लेते हैं, आप बेवज़े की बहस कर देते हैं, तो उसको क्या करना है, arguments के लिए मैं आपको बहुत अच्छी जगा बता रही हूं, that is the northwest corner, अगर आप अपने bedroom से उठके northwest corner में अगर आकर किसी चीज़ पर arguments husband wife करेंगे, तो बहुत जल्दी वो solve करेंगे, उस बात को आप सादा लंबा नहीं कीज सकते, this is also correct, try to place your beautiful loving mood picture on the southwest wall of your bedroom, that will also give you growth, जितना जादा आप अपने color bedroom के बीच में pink color को use करेंगे, उतना ही आपका loving relation enhance होगा, प्यारी life आपके enhance होती है, अब लीजे, कोई भी glass ball ले लीजे, take any glass ball and put some pebbles or crystal pebbles होते हैं, खास तर उसके बीच में आप थोड़ा pink और red color के pebbles को जरूर डालिये, डाल कर आप उसके बीच में साथ में ही, you can take pair of candle also, अपने bedroom के south east corner में जरूर रखिए, मैं इसको फिर तुबारा बताना जाओंगे, it's एक bowl लेके glass bowl लेजे, उसमें कुछ pebbles धेर सारे डाल कर, साथ ही साथ में जिसमें आप pink color के red color के pebbles हो, और साथ ही उसके red colored candle आप south east corner में रखेंगे, अपने master bedroom के, that will help you a lot. खासर पे, Thursday है कल, Friday को, don't forget to exchange perfume with each other, only with husband and wife, this remedy is very good for the husband and wife, if they exchange perfume with each other on Friday, वो आपके relation को और भी मजबूत और strong बनाते हैं, sometimes, कुछ लोग suspicious भी हो जाते हैं, और suspicious होते हैं, या suspect करते हैं, कि some extra martial relation is also, कि उनके partners का होता है, if you really want to avoid it, और उसको खदम करना चाहते हैं, तो बहुत easy, आप छोटा साथ कहते हैं, there's a couch, जिसको baby couch बोलते हैं, कौडी भी इसको हिंदी में बोलते हैं, shell भी बोलते हैं, अगर आप ladies के females या male के, उनके pillow में रखतेते हैं, तो आप अपने partner के life को दुबार, love को दुबारा regain कर सकते हैं, this is also very good tip, according to wasto, अगर आप किसी भी छोटे से shell को, husband या wife, जहां पे भी आप सोचते हैं, कि उनका कहीं extra martial relation तो नहीं, उसको avoid करना चाहते हैं, और उनको वापस चाहते हैं, तो आप इस remedy को लेने की जरूर की शिश कीजिए, that will also help you, next entrance, southwest में अगर entrance होती है, तो वो हमारे को घर के problems तो लेकर आती है, it's very easy, अगर आपका घर southwest entrance में है, तो घर के बाहर आप copper wire और पाकवा pyramid protection plate को जरूर लगाए, वो भी आपको help करेगे, और next आपको दे रही हो, that's a crystal ball, don't forget to hang, 50 mm का अगर आप pink crystal ball, ceiling पर आप southwest corner में लगाते हैं, तो वो आपके relation में बहुत सादा मिठास लेकर आता है, कई बार में देखती हूँ, जब मैं visit करती हूँ, तो bedroom पे open scissor पड़ा है, या nail cutters बहकुल open पड़े हुआ है, या knives पड़ी हुई है, avoid them, इस चीज़ को आप बहकुल avoid करिए, और bedroom में खास और पे, bedroom पे खाना बहकु होता है, तो avoid them, कई बार kitchen हमारी southwest में होती है, तो वो भी relations को खराब करती है, burn करती है, उसके लिए भी आप proper remedy करिए, ताकि आपका relation अच्छा रहे, it's very important, next I'm going to give you, if you really want the cordial relationship, keep the windows open in the morning, अगर आप घर में हर मनी चाते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा relation होता है, कि अगर इस relation में सु हमती है, प्यार है, तो आप अपने पूरे घर के atmosphere में peace और harmony लेकर आ सकते हैं, तो listeners, कोशिश करिये, कि आप अपने morning में at least north और east की पूरे घर की windows खोलें, और वहां से जादा से जादा energy लेकर सकें, ये तो मैंने कही है, कि southeast में kitchen होगी, तो वो आपके relation में harmony लेकर आएगी, अब आप देखिए कि अगर आपकी kitchen south east में है, तो there is nothing to worry, just relax and cool, और अगर kitchen south east में नहीं है, master bedroom southwest में नहीं है, तो फिर तो कोई ना कोई करवाहत परिशानी ऐसे जगड़े हैं, इन जगड़ों को आप avoid कर सकते हैं, अगर आप divine वास्तु tips को follow up करें, जब भी जाहें, अगर आ divinevastu.net, वहाँ पर आपको हर तरह की blogs मिलेंगे, हर तरह की information मिलेंगी, otherwise you can call me, अगर आप interested हो, अपने घर पे visit कराने के लिए, जिसको आप proper जानकारी चाहते हैं, कि क्या reason है, जब आप इतनी मेहनत करने के बाद में भी अपना grow नहीं करें, क्या कारण है, जो बेवजे आप के इतने unwanted expenses है, what is the reason behind it, कि जहाँ आपका इतना खुबसूरत ये personal relation खराब हो रहा है, या बच्चों के साथ में कहीं पे भी bitterness है, या health issues है, कहीं ऐसा नहीं, कहीं नहीं कहूंगी, जरूर मैं कहूंगी, कि might be due to vastu defect, तो इन सब जानकारी के लिए आप call कर सकते हैं, मुझको रे www.divinevastu.net और email करना चाहें, तो कर सकते हैं, divineavc.gmail.com, जाते जाते मेरा समय हो गया है, यही शब्द हम आप सब के लिए कहेंगे, और अगर जोती से जुड़ा सवाल हो, तो अचारे जी को call करें, उनका number है 408-480-5477, जाते जाते ये शब्द आपके लिए, वो खुद ही पूरी करता है मंजिल आसमानों की, परिंदों को नहीं दी जाती तालीम उडानों की, रखता है जो होसला आसमान चूने का, उसको नहीं होती परवाद जमाने की, जै माता दी